Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number 27। A cistern has two inlets A and B which can fill it in 12 hours and for 15 hours respectively. Okay, मतलब यहाँ पर अलग अलग दिया हुआ है कि जो ए पाइप है, जो इनलेट ए है, वो सिस्टर्न को 12 आवर्स में फिल कर रहा है और जो ये पाइप बी है वो 15 आवर्स में फिल कर रहा है। ठीक है, अलग अलग, मतलब अकेले अकेले यदि ओपन रहेंगे इनलेट्स ए एंड बी तो इतना इतना टाइम लगेगा। एंड आउटलेट, एक आउटलेट भी है जो पानी जो है वो सिस्टर्न से बाहर निकालता है, वो जो है एक फुल सिस्टर्न को टेन आवर्स में एम्प्टी कर देता है। तो ये पूरी चीज़ें, पूरी बातें जो है मैंने यहाँ पर लिख दी है कि time taken by inlet A to fill the cistern is equal to twelve hours, time taken by inlet B to fill the cistern is equal to fifteen hours and time taken to empty the full cistern by an outlet is equal to ten hours. अब करना क्या है आगे देखिए क्या बोल रहा है। If all the three pipes are open together in the empty cistern, यदि हम क्या करें कि एक एम्प्टी सिस्टर्न में, उसी एम्प्टी सिस्टर्न जिसमें ये पाइप्स खुले हुए हैं, एक मान लीजिए कि इधर से एक इनलेट है ये, ठीक है, और ये इनलेट है ए, और एक इधर से इनलेट है जो कि बी है, ठीक है, इसको हम मान लेते हैं बी, और एक आउटलेट है यहाँ पर, ठीक है, एक आउटलेट है यहाँ पर हम बना सकते हैं छोटा सा, ये हमारा आउटलेट है, इसका नाम कुछ नहीं दिया तो खैर हम इसको आउटलेट कहते हैं। तो एक आउटलेट है यहाँ पर, ठीक है, तो यहाँ पर बोल सकते हैं कि दिस इज एन आउटलेट। तो यहाँ से पानी बाहर निकलेगा, यहाँ से वाटर अंदर आ रहा है दोनों तरफ से। अब ये कह रहा है ना कि ये आउट जो ये इनलेट है ए एंड बी, ये ओपन हो जाए और आउटलेट भी साथ साथ ओपन हो जाए तो कितने देर में ये फिल कर लेगा। तो आपको करना क्या है, आपको निकालना पड़ेगा कि ए जो है अकेले वन आवर में कितना फिल करेगा, बी जो है अकेले वन आवर में कितना फिल करेगा, और ये भी और ये निकालना पड़ेगा अलग से कि आउटलेट जो है जब ये दोनों बंद हो और पूरा जो ये सिस्टम है फुल हो तो आउटलेट जो है वन आवर में कितना एम्प्टी कर रहा है, ये निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पर ये दे दिया है कि टोटल टाइम जो लग रहा है ए के द्वारा अकेले वो ट्वेल्व आवर्स लग रहा है, तो हम वन आवर में निकाल सकते हैं कि कितना फिल कर सकता है। कैसे, वन अपॉन ट्वेल्व कर लेंगे बस, मतलब इसका रिसिप्रोकल निकाल लेंगे तो मिल जाएगा कि one twelfth part of the tank will be filled by A alone, और बी अलोन के द्वारा, मतलब बी अकेले यदि फिल करेगा तो कितने में करेगा, वन अपॉन फिफ्टीन में करेगा वन आवर में। और ये एम्प्टी करने वाला जो आउटलेट है वो वन आवर में वन अपॉन टेन जो है फिल कर लेगा। तो उसी बात को हम यहाँ पर लिख लेंगे। तो हम जो ये फिल करने की, जो फिल करने की बात है उसको हम मानेंगे वर्क डन, ठीक है। तो हम इसको लिखेंगे इस तरीके से कि is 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 one hour one hour work done, Work done is equal to क्या होगा, देखिए ए का one hour, one hour work done, तो हमें यहाँ पता है कि 12 आवर्स में जो इनलेट ए है वो वन अमाउंट ऑफ वर्क कर ले रहा है। वन अमाउंट ऑफ वर्क करने का मतलब क्या है कि ये पूरा सिस्टम को फिल कर लेना, उसी को बोलेंगे हम वन अमाउंट ऑफ वर्क। तो वन आवर में कितना करेगा ए, कितना फिल कर लेगा, तो वन का twelfth part, one by twelve, twelve से डिवाइड कर देंगे। तो वही यहाँ पर निकालना चाहते हैं हम कि is one hour work done equal to one upon twelve, ठीक है। वन बाई ट्वेल्व का मतलब ये समझिएगा आप, one twelfth part of the tank, one twelfth part of the cistern is filled. Okay, अब निकालते हैं बी के द्वारा कि बी कितना फिल करेगा वन आवर में। B is one hour work done is equal to मिलेगा हमको वन अपॉन फिफ्टीन। जैसे हमने ये किया था वैसे ही इसके लिए करेंगे, ठीक है। अब निकालेंगे आउटलेट्स का, ठीक है। तो एन आउटलेट्स, यहाँ पर एन नहीं लगाते क्योंकि हमें अपोस्ट्रोफिक एस लगाना है। Outlets, outlets one hour work done, ये जो वर्क डन होगा वो निगेटिव होगा। क्यों निगेटिव होगा? क्योंकि वाटर बाहर निकल रहा है, समझ में आ रहा है? बाहर जब वाटर निकल रहा है मतलब कि इसको एम्प्टी कर रहा है ना, मतलब कि वर्क डन निगेटिव डायरेक्शन में जा रहा है, मतलब कि ये दोनों फिल कर रहे थे, ये दोनों पॉजिटिव थे, ये भी पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, लेकिन ये निगेटिव है क्योंकि ये बाहर निकाल रहा है वाटर को। जब बाहर निकाल रहा है, एम्प्टी कर रहा है सिस्टम को, मतलब कि एक्चुअली सिस्टम को हमें फुल करना है ना, तो सिस्टम को फुल करने में मदद कौन कर रहा है? मदद कर रहा है इनलेट ए और इनलेट बी, लेकिन जो आउटलेट है वो मदद नहीं कर रहा, बल्कि और ही वो आ, मतलब कि नुकसान पहुंचा रहा है, है कि नहीं? तो इसी को हम निगेटिव बोलेंगे। तो निगेटिव में आएगा वन अपान टेन, मतलब कि माइनस वन अपान टेन हो जाएगा। अब हम इन तीनों को यदि ऐड कर दें, इन तीनों को यदि ऐड कर दें तो मिल जाएगा कि वन आवर में ये तीनों मिलकर के कितना फिल कर पाएंगे। मतलब ए और बी कुछ फिल करेंगे और उसमें से कुछ अमाउंट आउटलेट निकाल लेगा, तब जो बचा हुआ अमाउंट है वो कितना मतलब ऑलरेडी फिल हो जाएगा वन आवर में, हम वो निकालेंगे पहले। तो इन तीनों को ऐड कर लेंगे तो मिल जाएगा कि वन आवर में कितना ये तीनों काम कर रहे हैं। तो Time टेकन लिख सकते हैं यहाँ पर, time taken, time taken to sorry time taken to fill the, अच्छा टाइम हमें अभी नहीं निकाल सकते, हमें अभी निकालना पड़ेगा अमाउंट ऑफ वाटर, ठीक है, कितना मतलब अमाउंट फिल होगा। तो amount of water filled by two inlets and outlet, two inlets A and B and an outlet, कितना टाइम लगेगा, अमाउंट ऑफ वाटर फिल कितना होगा, तो ये होगा, यहाँ पर निकल जाएगा हमारा वन अपान ट्वेल्व। अच्छा एक और बात यहाँ लिखना पड़ेगा in one hour, in one hour, तो वन अपान ट्वेल्व में ऐड करना होगा वन अपान फिफ्टीन, क्योंकि ये दोनों क्या कर रहे हैं, फिल कर रहे हैं वाटर को, और माइनस कर देंगे वन अपान टेन। तो ये निकलेगा अमाउंट ऑफ वाटर जो है दो इनलेट और एक आउटलेट जो है मिलकर के एक साथ एक घंटे में कितना फिल करेंगे। तो इसको सॉल्व करेंगे तो मिलेगा, इसका जो होगा वो आएगा, इसको निकाल लेते हैं ट्वेल्व फिफ्टीन और टेन का एलसीएम, ठीक है। तो यहाँ से कटेगा टू से, टू सिक्स या ट्वेल्व, फिफ्टीन ही कटेगा, टू फाइव या टेन, थ्री से कटेगा ये भी, थ्री टू जा सिक्स, थ्री फाइव जा फिफ्टीन एंड फाइव, फाइव और टू से कटेगा, फाइव और टू से कट जाएगा वन वन वन, ठीक है। तो फाइनली मतलब कि कहने का मतलब मुझे ये निकालना था, तो फाइव से कटेंगे तो यहाँ पे आएगा टू वन वन वन, और फिर करेंगे तो हमें वन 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 आ जाएगा, ठीक है, क्लियर है। टू थ्री जा सिक्स एंड सिक्स फाइव जा थर्टी, थर्टी टू जा सिक्सटी, मीन्स इसका एलसीएम होगा सिक्सटी। ओके, ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे तो फाइव आएगा, ट्वेल्व फाइव सिक्सटी होता है, प्लस फिफ्टीन फोर जा होता है सिक्सटी, तो फोर हो जाएगा, फिर माइनस टेन सिक्स जा सिक्सटी होता है, तो सिक्स हो जाएगा यहाँ पे। अब देखिए यहाँ पे फाइव फोर कितना हो जाएगा, नाइन हो जाएगा, नाइन में से सिक्स जाएगा थ्री आएगा, थ्री अपान सिक्सटी हो जाएगा, थ्री वन जा थ्री और थ्री टू जा सिक्स, ट्वेंटी हो गया, मीन्स वन अपान ये मिल जाएगा ट्वेंटी। अब देखिए यहाँ पर ये जो वन आवर में, वन आवर में one upon twenty part of the tank will be filled by all these three when all these three inlet and outlets are open. मतलब कि ए भी ओपन है, बी भी ओपन है और आउटलेट भी यदि ओपन है तो one twelfth, one twentieth part of the cistern fill हो जाएगा वन आवर में। ये हमने निकाल लिया। तो अब हम निकाल सकते हैं इसी का रेसिप्रोकल करके कि टोटल टाइम कितना लगेगा। तो यहाँ लिख सकते हैं डायरेक्टली कि hence, hence time taken, hence time taken by two inlets and an outlet open together is equal to twenty hours, ये आपका आंसर होगा। लेकिन ये ट्वेंटी आवर्स कैसे आया, थोड़ा सोचेंगे आप तो ऐसे निकला, वन आवर में, सॉरी ऐसे लिखेंगे, one upon twenty part of the work जो है वन आवर में हो रहा है, ठीक है, तीनों के द्वारा, किसके द्वारा, A plus B plus outlet. अब जो है यहाँ पर हमें वन लाना है, वन अमाउंट ऑफ वर्क कितने दिन में हो, कितने आवर में होगा, तो ट्वेंटी से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ट्वेंटी आवर में होगा। मतलब कि आपको बस यूनिटरी मेथड लगाना है। यहाँ पर यदि आप ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करेंगे और यहाँ भी करेंगे ट्वेंटी से, तो आ जाएगा ना ये वन आवर में ट्वेंटी आवर, तो आपका यही हो गया आंसर। होप कि आपको समझ में आ गया होगा। Thank you so much for watching. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए बाय।